Hello and welcome. इस वीडियो लेक्चर में हम 4 डिजिट नंबर्स की एडिशन सीखेंगे फास्टेस्ट मेथड से। स्कूलों में जिस तरीके से 4 डिजिट नंबर्स को ऐड किया जाता है, या यूँ समझ लीजिए कि जो ट्रेडिशनल मेथड है, उसमें हम राइट साइड से स्टार्ट करते हैं और लेफ्ट साइड की तरफ जाते हैं। कैरी भी होता है, आप ऐसे ऐड करते हैं जैसे ये 10 हो गया, 1 कैरी हो गया, 16, 1 फिर से कैरी हो गया, 15, 1 कैरी हो गया, तो 14। इस तरह से आप ऐड करते हैं। इस तरह के मेथड में आप लेफ्ट साइड से स्टार्ट करके राइट साइड पर गए, कैरी आपने यहाँ पर रफ वर्क की तरह लिखा और उसके बाद किया। कई बार आप नहीं भी लिखते हैं रफ वर्क की तरह, माइंड में रख लेते हैं और आगे मूव ऑन करते हैं, लेकिन ये आप लिख कर ही कर सकते हैं, आप बिना लिखे इनको ऐड नहीं कर पा रहे। तो फिर हम और क्या कर सकते हैं? तो यहाँ पर हम एक नया मेथड सीखेंगे जहाँ पर आप इनको मेंटली भी ऐड कर पाएंगे। इस मेथड में हम नंबर को इस तरह से डिवाइड कर देते हैं दो पार्ट्स में। यहाँ पर प्लेस वैल्यू की बात करूँगी। अगर हमारे पास 49 है तो ये यूनिट प्लेस डिजिट है और इसकी प्लेस वैल्यू 9 है। ये टेंस प्लेस डिजिट है और इसकी प्लेस वैल्यू 40 है। इसी तरह से अगर मेरे पास 57 है तो 7 की प्लेस वैल्यू 7 है क्योंकि यूनिट प्लेस डिजिट है, ये टेंस प्लेस डिजिट है और इसकी प्लेस वैल्यू 50 है। हम इसे 50 प्लस 7 भी लिख सकते हैं। यहाँ पर भी हम 40 प्लस 9 भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर प्लेस वैल्यू इम्पॉर्टेंट होगी। पहले हम राइट मोस्ट पार्टीशन को सॉल्व करेंगे। हम पहले इन दोनों नंबर्स को ऐड करेंगे। ये टेंस प्लेस पर लिखे हुए नंबर्स हैं, इसलिए इनकी प्लेस वैल्यू 70 और 80 है। तो जब हम इनको ऐड करेंगे तो 70 प्लस 80, यहाँ पर 2 एंड 8 ये यूनिट प्लेस डिजिट है, इसलिए इनकी जो प्लेस वैल्यू है वो 2 एंड 8 होगी। और 7 और 8 ये टेंस प्लेस डिजिट्स हैं, इनकी प्लेस वैल्यू 70 और 80 होगी। तो अब जब हम इन्हें ऐड करेंगे तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे 70 प्लस 80, 150, 150 और उसमें इनको ऐड कर देंगे 10, 150 प्लस 10, 160, 150 प्लस 10, 160। लेकिन जब 3 डिजिट नंबर हो जाए तो हम 160 ऐसे लिखेंगे और फिर हम यहाँ पहुँचेंगे। ये फिर से यूनिट प्लेस डिजिट्स का काम कर रहे हैं और ये टेंस प्लेस डिजिट का, यानी इसकी प्लेस वैल्यू 70 है, इसकी 60, इसकी 5, इसकी 9। फिर इसी तरह से जैसे हमने राइट साइड पर किया था ऐसे यहाँ पर ऐड करेंगे 70 प्लस 60, 130 प्लस 14, 144।
अब इसको ऐड कर देंगे और ये आंसर आ जाए। अगर आप इसे माइंड में करना चाहते हैं, हम माइंड में इस तरह की पार्टीशन समझ लेंगे और पहले इस तरफ ऐड करके नंबर देख लेंगे क्या बनता है। जैसे 70 प्लस 80, 150 प्लस 10, 160। अगर ये 160 यानी थ्री डिजिट नंबर बन गया तो 60 तो हम समझ लेंगे कि लास्ट के टू डिजिट्स हैं और वन को माइंड में रख लेंगे। अब यहाँ पर 130 प्लस 14, 144, वो जो वन कैरी किया था उसकी वजह से 145 हो जाएगा और 60 यहाँ आ जाएगा। तो इस तरह से हम माइंड में भी कर सकते हैं। आप ऐसे समझ लीजिए माइंड में कि यहाँ एक पार्टीशन है और 150 प्लस 10 160 बन रहा है, तो हम समझ चुके हैं कि यहाँ 60 लिखा जाएगा। अब वन हमने कैरी कर लिया है। अब यहाँ पर 130 प्लस 14 144 बन रहा है, उसमें वो जो वन कैरी हो गया था वो आ जाएगा और ये 145 एंड 60 ये आंसर आ जाएगा। एक एग्जाम्पल और करते हैं। हम पहले पार्टीशन में बांटेंगे, राइट मोस्ट साइड को सॉल्व करेंगे। 60 plus 50, 60 plus 50 110, 110 plus 12 122, 122 three digit number है तो हम ऐसे लिखेंगे। अब यहाँ ऐड करेंगे तो 90 प्लस 70 160, 90 प्लस 70 160 प्लस 9 169। अब ये ऐड हो जाएगा तो 17022 ये आंसर आ जाएगा। अब माइंड में करके देखते हैं। 60 प्लस 50 110 प्लस 12 122। हम जानते हैं यहाँ 22 आएगा और वन माइंड में वन को कैरी कर लेते हैं। यहाँ से जो भी आंसर आएगा उसमें वन प्लस कर देंगे। 160 प्लस 9 169 प्लस वन होने से 170 आ गया और इस तरह से ये आंसर आ गया। तो आप इसको माइंड में भी कर सकते हैं। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। यहाँ पर भी हम दो पार्टीशंस में डिवाइड कर देंगे और इसे 30 मानेंगे, इसे 50, इसे 9, इसे 6। 30 प्लस 50 80, 30 प्लस 50 80, 80 प्लस 15 95, तो ये तो डायरेक्ट आ जाएगा। और यहाँ पर भी 100 और 9, 109, तो ये तो बिल्कुल डायरेक्ट हो गया है। यहाँ पर मेंटली भी डायरेक्ट हो रहा है। इस प्रॉब्लम को टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। 90 प्लस 60 इज 150, 150 एंड 13, 163।
Ninety plus sixty is hundred and fifty, hundred and fifty plus thirteen, one hundred sixty three. तो सिक्सटी थ्री यहाँ आएगा, वन हम माइंड में रख लेंगे। अब ten plus eighty ninety, ninety plus thirteen hundred and three, hundred and three and one carry भी था वहाँ पर, तो hundred and four. So answer is ten thousand four hundred sixty three. अब यहाँ पर भी टू पार्टीशन में डिवाइड करते हैं। Thirty plus forty seventy, thirty plus forty seventy, seventy plus twelve eighty two. अब ये डायरेक्ट आ जाएगा, कोई माइंड में भी नहीं रखना है। Eighty plus sixty, eighty plus sixty hundred and forty, hundred and forty plus nine one hundred forty nine. तो इस बार भी डायरेक्ट आंसर है। कुछ और प्रॉब्लम्स करते हैं। Thirty plus ninety, thirty plus ninety one hundred twenty, one hundred twenty plus ten one hundred thirty. तो इसमें हम थर्टी लिख देंगे और वन को माइंड में ही रख लेंगे। जो भी यहाँ से नंबर आएगा उसे वन बढ़ा देंगे। Ninety plus fifty is hundred and forty, ninety plus fifty is hundred and forty plus thirteen hundred and fifty three, तो हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर आएगा। Seventy plus thirty is hundred, hundred plus fourteen hundred and fourteen. तो हम फोर्टीन लिख देंगे और वन को माइंड में रख लेंगे। जो भी यहाँ का आंसर आएगा उसे वन बढ़ा देंगे। Eighty plus fifty one hundred thirty plus ten one hundred forty और वन हमें यहाँ से भी मिला था वन हंड्रेड फोर्टी वन, तो आंसर आ गया ninety plus ninety is hundred and eighty plus thirteen hundred and ninety three. तो नाइन्टी थ्री तो यहाँ आ जाएगा और वन माइंड में रख लेंगे। Forty plus seventy hundred and ten, hundred and ten and seven hundred and seventeen, hundred and seventeen and one carry था तो वन हंड्रेड एटीन आ गया। तो आंसर आ गया। थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है, लेकिन अब कैलकुलेशंस फास्ट हो रही हैं। अब आप इसे माइंड में ही समझिए कि यहाँ पर एक पार्टीशन है, तो fifty plus sixty is hundred and ten, hundred and ten plus eighteen one hundred twenty eight. तो ट्वेंटी एट यहाँ आएगा, वन माइंड में ही रहेगा। Thirty plus seventy hundred, hundred plus twelve hundred and twelve और वन कैरी भी था हंड्रेड एंड थर्टीन। तो इस तरह से डायरेक्ट आंसर आने लगे। अब eighty plus seventy, eighty plus seventy hundred and fifty, hundred and fifty and forty hundred and sixty four, sixty four लिख देंगे, वन को माइंड में रखेंगे। Hundred and ten plus seven, hundred and ten plus seven hundred and seventeen plus one hundred and eighteen. तो ये आंसर है। तो इस तरह से थोड़ी सी प्रैक्टिस से ये बहुत फास्ट हो सकता है। इसमें ज़्यादा कैरी की भी ज़रूरत नहीं है और मेंटली आप इसे कर सकते हैं।
अब ये कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं। ये क्वेश्चंस टेन इन नंबर हैं। इनके आंसर्स भी दिए गए हैं। Vedic Maths पर बेस्ड और वीडियो लेक्चर्स के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.